वेलकम अगें तू मैं चैनल आई होप यौल मस्ट वी डूइंग वेरी गूट इन यूर लाइफ आज की हमारी जो वीडियो को टॉपिक रहने वाले आज हम बात करने वाले हमारे विंचील्ड वॉशर के बारे में उसके अंदर जो मोटर लगी होती है उसके बारे में और कैस जो लाइफ है वह मारी अच्छे से रहती है क्योंके भी पीछे के एक दो वीडियो मैं देखा एक दो लोगों के कॉमेंट आये थे कि हमारे जो विंचील्ड वॉशर की जो मोटर होती है वह फ्रीक्वेंट ली खराब होते जा रही है उसके पीछे का क्या रीजन हो सकता है उसके पीछे का जो reason है वह आज में आपको इस वीडियो में अच्छे से describe करने वाला हूं कि उसके पीछे reason क्या है और कैसे आपको prevent करना है और हमारी कार के लिए जो washer fluid आते हैं वो कौन से best होते हैं और किस टाइप के washer fluid आपको use नहीं करने चाहिए आपकी कार के अंदर तो इस follow करना चाहिए और आपको क्या follow नहीं करना चाहिए ठीक है और अगर आप इस चैनल के ओपर नए हैं तो सबसे पहले तो subscribe कर लीजिए क्योंकि अगर आप subscribe कर देंगे तो में थोड़ी सी motivation मिल जाएगी ऐसे से मेरा जादा बनानी आपके लिए daar aan future तो जल्दी से amino कर दीजिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम अमारे टॉपिक पर वापिस से लॉट आते हैं तो मैं आपको बताता हूं कि आपकी मोटर जो है वो क्यों खराब हो जा रही है क्यों कि हम लोग क्या गलती करते हैं बहुत सारे इंडियन्स हम यह गलती करते हैं हमारी जो करने करने के protective हम लोग क्या करते हैं हम अमारी कार के अंदर वहां पे आपको कभी बी शैंपू को नहीं डालना क्यूंकि आपको थोड़ी देर के लिए तब की वाप छिपन करके देगा थोडे टाइम के बाद वो नीचे सर्फिस पे सैटल होनी लगता है और जैसी वह सैटल होने लगगेगा उसको पूरा हुना कर देगा और उससे होगा कि आपकी जो वह अंदर मोटर लगी हुई है जिस कर आफा आपका और विंट शिल्ड के उपस प्रे हो रहा है तो वह मोटर के पूरी ब्लॉक हो जाएगी इसलिए आपकी जो मोटर है बहुत ज्यादा फ्रीकुएंटली आपकी खराब हो जारी है तो आपको यह ध्यान में रखना है कि आपको शेंपू का बिल्कुल भी यूज नहीं कर आपको बिल्कुल भी नहीं करना है और वह क्यालेटी का डिटर्माइन करते हैं वह मैं आज आपको इस वीडियो में लाइव दे मैं देखें आपको मैं दिखाने वाला हुँ कैसे आपके साथ पता कर सकते हैं कि जो आप यूज वह यूज तो सबसे पहले तो मैं आपको बत तो यह आज मेरे पास पड़ाया और उसके बाद मैंने यह पच्छेस किया है शाइन एक वाशर फ्लूड है इसको भी कैसे यूज करते हैं इन दोनों का कंपैरिजन में आपको करके दिखाने वाला हूं कि यह दोनों में से कौन सा बैटर है और किस ताइप के वाशर फ्लूड से आपको बचना चाहिए आपके साथ धोखा धड़ी ना हो कैसे इसका टेस्ट करते हैं और वह अभी मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि आप जो वाशर फ्लूड अपने कार के लिए यूज करें वह एक जैनुन क्वालिटी के है वह जै और पे यूज के आपको ले लेनी है कोई भी आपकी जो एक खराब बॉटल पड़ी होगी उसको आपको ले लेना है वन लीटर की बॉटल इसके पीछे डिफ्रेंट डिफ्रेंट जो वाशर फ्लूड होते हैं वह इसको मैं डाइल्यूट करूँगा और फिर यह जो आपको सबसे पहले दिखा देता हूं इसको मैं कर लेता हूं यहाँ पर भी जैसी मैं इसको डाल रहा हूं मैं बिलकुल भी बॉटल को शेक नहीं कर रहा हूं यहाँ बोटल इसे की वैसी stagnant है बट यह पूरा का पूरा अपने आप dissolve हो गया पानी के अंदर और यह ही है इसका quality test जो washer fluid होते हैं इनका quality आपको अगर test करनी है तो आप यह ही हमेशा आपको चेक करना है बहुत सारे washer fluid जो थोड़े से नकली होते हैं थोड़े cheap आपको market के अंदर मिल जाएंगे जैसी यह जो EC star का जो यह washer fluid है this is a good washer fluid आप आखे बंद करके इसको purchase कर सकते हैं और इसकी price क्या वो मैं आपको बता देता हूं इसके उपर 17 रुपीज का यह पाउच आपको कोई भी authorized service center पे मारूती के मिल जाएगा आप यह purchase कर सकते हैं तो यह तो अपनी quality test में पास हो चुका है औ एक लीटर बॉटल के अंदर हमें वो दिया गया था कि 50 ml का पाउच हमें यूज करना है बट यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर लिखा गया है सिर्फ 20 ml हमें यूज करना है हमारी जो वन लीटर बॉटल है उसके अंदर तो जल्दी से क्या करते हैं इसको भी मैं एक व हमारा पर 20 ml जैसे कि हमने पिछला 50 ml था हमारा पर आई होब कि 20 ml जो है वो इसके बॉटल के अंदर डल चुका होगा उससे भी थोड़ा जादा ही है बट अगर आप इसकी जो मिक्स होने की के पासिटी देखेंगे तो यह अभी नीचे तक उतना अच्छे से नहीं पहुंच पाए अभी भी जैसे के हमने जो हमारा इसी स्टार का था वो जैसे हमने डाला और नीचे पहुंच गया बट फिर भी अच्छे से मिक्स हो जा रहा है इसके इतनी ज्यादा दिक्कत नहीं आ रही है कुछ तो वाशर फूड मैंने ऐसे भी देखे हैं जैसी आप उपर से उसक पार के लिए तो यह आप देखेंगे नीचे अभी धीरे धीरे जाके बट यह पूरा का पूरा पानी के अंदर हो चुका है मिक्स आपको यह थोड़ा सा लाइट कलर है वह ज्यादा डार्क ब्लू था इसलिए हमें ऐसा थोड़ा लग रहा होगा बट यह अच्छे से नीच पैसे देने पड़ सकते हैं बट यह है कि अगर आप एमेजन से और करना चाहते हैं तो आपको इसी स्टार का एमेजन पर नहीं मिलेगा उसके लिए आपको फिजिकली जाना पड़ेगा और सर्विस सेंटर पर या फिर आपको यह और वेबसाइट है जैसे के बोडमों जहा कि शाइन एक्स प्रो का है या आप एमेजन पर हर जगा आप इसको पर्चेस कर सकते हैं तो दोनों ने बहुत ही अच्छा काम किया और इसको बाई करने का जो डिस्काउंटेड लिंक है वह नीचे में डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के दे दूंगा वहां से आप जाके कि यहां पर इंजन बे इरिया के अंदर आपको यह ब्लू कलर का जो यहां पर दिखाई दे रहा है आपको इसको कर लेना है यहां पर यह डलेगा वाशर प्रूर्ट और आप कोई और दूसरी कार यूज़ करें तो यह जो लोकेशन है इस टैंक की डिफ़र कर सकती है मीरी क कि यहां पर आपको left hand side में यह देखने को मिल जाता है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको यहां पर हमें कर लेना है open जैसे हम इसको open कर लेंगे इसका क्या हम थोड़ा साइड में कर लेते हैं उसके बाद यह बॉटल में हमने आपको पानी नहीं डालना है यह पूंके छिशकर करना है चली यूज उसस लिए तकि यूंशियो में यूज क्लीन करता है तह से क्लीन करता हम हमें देखेंगे जो यहां पर दिखाई भी दे रहा होगा कि यहां पर बबल्स बन रहे हैं और उसके बाद आपको दिखाई दे रही है और एकदम अच्छे से क्लीन कर रहा है तो थम्स आप आपको पता चला होगा कि किस टाइप के यूज नहीं करने चाहिए और कैसे उनकी क्वालिटी आप खुद से ही टेस्ट कर सकते हैं यह मैंने आपको एक मेजर आपको दे दिया है यह आप खुद से चेक कर सकते हैं कोई भी वाशर फ्रूट आपके पास आ रहा ह यह मोटर खराब ना हो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए शैंपू का या डिटरजन का कभी भी यूज नहीं करने आपको तो आपकी मोटर की जो लाइफ है वो लाइफ लॉंग रहती रहेगी और अच्छे से वह काम करता रहेगा तो कोई भी रीजन से आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक किये बीना इस वीडियो को मत जाएगा लाइक जरूर से कर दीजे और अगर नहीं अच्छी लगी है तो आप डिसलाइक का बटन भी दबा सकते हैं इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलेंगे अब हम आपसे नेक्स व